हेलो दोस्तों, मैं रमनदीप आप सभी का UPSC Hindi की इस पंचायत में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम इस Day 22 में करेंगे क्या, तो जो सृजन का हमारा मार्च महीने का जो बैच है, ठीक है, उसमें डे 2 में 2 क्वेश्चन दिए गए थे और डे 4 में क्वेश्चन दिया गया था, जिन पर लोगों को बहुत डाउट था। तो उन तीनों क्वेश्चन का डिस्कस बाकी जितने सर लोग बैठे सब लोग मिलकर करेंगे यहाँ पर, ठीक है। अगर दोस्तों आप लोगों ने उत्तर लेखन कार्यक्रम हमारे साथ ज्वाइन नहीं किया है तो ध्यान दीजिए कि प्रीलिम्स के बाद मुख्य परीक्षा के समय में आपको जो समय मिल रहा है बहुत कम रहेगा, ठीक है।
केवल 75 दिन है इस बार।
तो आप लोग अभी से मुख्य परीक्षा की तैयारी स्वयं स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। स्वयं नहीं कर पाए तो हमारे साथ करिए, लेकिन स्टार्ट कर दीजिए।
और दूसरी बात यह है कि वो सीटें भी बहुत घट गई हैं, 700 सीटें ही आई हैं, तो 700 इस बार केवल 720 सीटें हैं,
822। नहीं, 822 सीटें हैं।
नहीं नहीं सर,
कंफर्म है।
कंफर्म है 700, शर्त लगा लीजिए सर कितने के?
कितने की?
722 सीटें, उसमें से 22 सीटें करीब PWD के लिए रिजर्व है।
1-1 हजार की। 1-1 हजार की।
1-1 हजार रुपए की शर्त, ठीक है, 720 सीटें अभी चेक हो जाएगा, एकदम गारंटेड है।
अभी चेक हो जाए सर, देख लेते हैं फिर।
तो दोस्तों सीटें भी काफी कम आई हैं और आप ये समझिए फॉर्म भी आ चुका है, फॉर्म भर दीजिए और मेंस की प्रैक्टिस जरूर, कम से कम अगले 2 महीने, इस महीने और अगले महीने मेंस की प्रैक्टिस जरूर कीजिए।
फॉर्म आ चुका है, पहले तो फॉर्म भर लीजिए आप लोग जल्दी से।
कॉपी चेक करा पा रहे हैं तो बहुत अच्छा, नहीं चेक करा पा रहे हैं तो अपने मन से एटलीस्ट आप लोग प्रैक्टिस जरूर कीजिए। तो हम शुरुआत करते हैं, रमन सर आप फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कीजिए, तब तक सत्यप्रकाश सर 1000 रुपए हारते हैं।
चलिए देखिए, पहला जो प्रश्न है, ठीक है, जो कि GS 4 में डे 4 में पूछा गया था, ठीक है। प्रश्न देखिए समझिएगा, पहले प्रश्न क्या है कि कॉर्पोरेट नीति शास्त्र से आप क्या समझते हैं।
गलत दिया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन,
ऑफिशियल देखो नोटिफिकेशन।
नहीं, एक बार सर देख लीजिए, नोटिफिकेशन देख लीजिए इसमें कितना सीट है, ताकि मेरा भी थोड़ा डाउट क्लियर हो जाए।
नहीं नहीं, IAS की जो नोटिफिकेशन उसमें टोटल 822 पोस्ट है।
720।
अरे भैया, IFS के भी पोस्ट और वो सब पोस्ट मिला के जो,
IFS का क्यों काउंट करोगे? IFS का इसमें कभी नहीं काउंट होता। ये क्या बात थी?
अरे नहीं नहीं, ये नहीं बात हुआ नहीं।
यूपीएससी और जो CSC वाला, नहीं नहीं CSC वाला केवल काउंट होता है, एकदम नहीं है, कतई नहीं है CSC वाला
हाँ, CSC के थ्रू 822 पोस्ट को ले रही है। CSC के थ्रू 822 पोस्ट का वैकेंसी है, ठीक है।
बिल्कुल नहीं।
IFS, IAS सारा पोस्ट ले रही है।
अच्छा ठीक है, आप दोस्तों आप लोग तो कंफर्म करके ग्रुप में बताइए, मैसेज कमेंट करिए, ठीक है।
हाँ ये अभी हम लोग बाद में देखते हैं, अभी डिस्कशन कर ले।
अभी डिस्कशन अच्छा चलेगा इस पर।
722 पोस्ट केवल वो ठीक ठीक।
हाँ डिस्कशन कर ले तो फिर पंचायत बाद में करेंगे, अभी नहीं।
चलिए ठीक है, देखिए जो प्रश्न है, प्रश्न समझिए क्या है कि कॉर्पोरेट नीति शास्त्र से आप क्या समझते हैं और सामाजिक आर्थिक विकास के लिए इसके महत्व की व्याख्या कीजिए। तो प्रश्न बहुत सिंपल है, ठीक है, एक लाइन का प्रश्न है, लेकिन इसको लिखेंगे कैसे, क्योंकि बहुत से दोस्तों को एथिक्स के आंसर लिखने में दिक्कत आती है, ठीक है। तो इस बात को आप समझिए कि लिखना कैसे है। सबसे पहले आप शुरुआत क्या करिए कि कॉर्पोरेट नीति शास्त्र होता क्या है, इसको डिफाइन करिए, ठीक है, भूमिका में, जिसमें आप करीब 20 से 25-30 शब्द का प्रयोग करिए, ठीक है। साथ ही बताइए कि कुछ समस्याएं होती है, जैसे कि इनसाइडर ट्रेडिंग या फिर भ्रष्टाचार, इन सबको रोकने में ये एक संहिता काम करता है, ठीक है,
जो सत्यम घोटाले घोटाले बता दीजिए, हर्षद मेहता स्कैम जो
बता सकते हैं। उसके बाद आप हेडिंग डालिए कि सामाजिक आर्थिक विकास में इसकी क्या भूमिका है, क्या महत्व है, कुछ पॉइंट बताइए, एग्जाम्पल दीजिए अपने पॉइंट का, और निष्कर्ष में आते हुए कुछ अच्छे सिद्धांत और कुछ अच्छे सुझाव के साथ अपने निष्कर्ष को कंक्लूड करिए, ठीक है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं क्या लिखेंगे हम लोग। तो जब डेफिनेशन आप बताएंगे इसका भूमिका में, तो आप बताइए कि कॉर्पोरेट नीति शास्त्र जो है वो व्यवसायिक संगठन की समस्त गतिविधियों और जो वहां व्यक्ति काम करते हैं, रहते हैं, उससे जुड़े हुए हैं, उन सभी पर लागू होने वाले एक सिद्धांतों का समूह है, ठीक है। और ये सभी सिद्धांत जो हैं कॉर्पोरेट प्रशासन, सीएसआर, इनसाइडर ट्रेडिंग जैसे मुद्दों को से संबंधित होते हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात।
ये आप डेफिनेशन में अपने जो मुद्दे उनके साथ बताइए, ठीक। आपका भूमिका कंप्लीट हो गया। अब आप आइए मेन बॉडी में, ठीक। जब मेन बॉडी आप लिखेंगे तो मेन बॉडी में क्या बताइए कि सामाजिक आर्थिक विकास के लिए इसका क्या महत्व है। पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट आइए कि जो सामाजिक आर्थिक समस्याओं का जो मूल कारण है, ठीक है, वो कारण ही इसके कारण उत्पन्न होता है कि व्यावसायिक नैतिकता अगर नहीं है, कॉर्पोरेट नैतिकता नहीं है, तो सामाजिक आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है, जैसे कि श्रमिकों का शोषण, ठीक है, सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इस बात का, ठीक है।
संपत्ति, ठीक है।
या फिर पर्यावरण क्षति, अगर हम विशाखापट्टनम में जो विशाख गैस त्रासदी हुई थी उसका एग्जाम्पल ले तो बहुत समय से चली आ रही जो सुधार था उसको नहीं किया गया। यहाँ पर मतलब कॉर्पोरेट जो नैतिकता होनी चाहिए उसका पालन नहीं किया गया, इस कारण से पर्यावरण को क्षति हुई, तो एक सामाजिक आर्थिक कारण है आपका, मतलब नुकसान हो रही है यहाँ पर। फिर आप बताइए कि आय में जो असमानता उत्पन्न होती है वो क्यों होती है, क्योंकि कॉर्पोरेट में एथिक्स नहीं है, एथिक्स का जो पालन होना चाहिए वो नहीं हो रहा है वहां पर, ठीक है। एक ये पॉइंट लिखिए आप,
इसमें आप ये भी कोट कर सकते हैं, डीपीएसपी अनुच्छेद 39 है, कहता है कि संपत्ति का संकेंद्रण रोकेगा, है ना, लेकिन वो भी हो रहा है।
रोकेगा, बिल्कुल सही, वो भी हो रहा है, तो ये आप पॉइंट लिख सकते हैं।
बिल्कुल, तो क्योंकि डीपीएसपी अपने आप में सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय स्थापित करता है, वो बाधा सीधे दिखा सकते हैं आप।
देखिए एक बात समझिएगा, जब भी आपको आंसर लिखना है तो पॉइंट के बाद एग्जाम्पल डालिए, फैक्ट कुछ
Example,
हाँ सारे।
डालिए, ठीक है, तभी जाके आपका एथिक्स का आंसर पुष्ट होगा अच्छे से, ठीक है। और आप एक पॉइंट लिखिए कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नैतिक अनुपालन में अगर हम अच्छी रैंकिंग को पा जाते हैं तो उससे क्या होगा कि एफडीआई भारत में ज्यादा तेजी से आएगा, ठीक है, ease of doing business अच्छा होगा, ठीक है।
ease of doing business, ease of doing business, बिल्कुल।
और बहुत से ऐसे इंडेक्स भी होते हैं जो कि भारत बताते हैं करप्शन ज्यादा है तो इससे क्या समस्याएं आ रही है, ठीक है। तो आप उनमें से किसी एक को यहाँ पर कोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक। उसके बाद भारत की जो एनपीए समस्या है बैंकिंग क्षेत्र में, ठीक है, उस समस्या का कारण क्या है कि जो उद्यमी है जैसे कि नीरव मोदी, मेहुल चौकसी ऐसे उद्यमी जो है उनके अंदर जो नैतिकता होनी चाहिए वो नहीं है, ठीक है, कॉर्पोरेट नैतिकता नहीं है। इस कारण से क्या हो रहा है कि एनपीए की समस्या भारत में बढ़ रही है, जो कि एक आर्थिक समस्या है भारत की, ठीक है।
और एक सबसे बड़ी बात है, जो अभी आरबीआई ने सबसे बड़े विलफुल डिफॉल्टर की जो लिस्ट जारी की है, ऐसा देखा जाए केवल 10 या 12 ही विलफुल डिफॉल्टर हैं जो 70,000 80,000 करोड़ का जिनके ऊपर बकाया है।
सबसे ज्यादा
तो ये अपने आप ये कॉर्पोरेट नीति शास्त्र का पालन नहीं कर रहे हैं, इस वजह से हो रहा है।
एनपीए बढ़,
सबसे बड़ी समस्या तो
जैसे माल्या वाला जो व्यवहार था उसमें बताया गया था कि माल्या जो है कंपनी के लिए पैसा लिए थे और अपने कामों में खर्च कर रहे थे लोन।
ये भी बिल्कुल एग्जाम्पल है, तो एग्जाम्पल आप यहाँ यूज कर सकते हैं, ठीक है सर। चलिए एक पॉइंट आप लिख सकते हैं इसके बाद कि जो भी व्यक्ति किसी संगठन में काम कर रहा होता है ना, तो उसको एक ऐसा भावना होती है कि वो अपने संगठन के प्रति गर्व महसूस कर सके। गर्व कब महसूस करेगा? जब वहां पर एथिकल रूप से बहुत अच्छा हो रहा होगा, ठीक है।
नीति शास्त्र। बिल्कुल
तो इसका एग्जाम्पल है कि टाटा की एक रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया गया था कि 90% जो कर्मचारी हैं संतुष्ट है,
टाटा टाटा वाला वो संतुष्ट थे अपने वातावरण से और कार्य व्यवहार से।
बिल्कुल। तो इसके बाद आप लिख सकते हैं कि लैंगिक संवेदनशीलता, ठीक है, व्यवसायिक नैतिकता का पालन करके कार्यस्थल पर लैंगिक समानता को स्थापित किया जा सकता है, ठीक है,
या फिर हम कह सकते हैं बढ़िया कार्य संस्कृति स्थापित की जा सकती है।
डेवलप की जा सकती है, बिल्कुल सर, ठीक है।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल
और इसके साथ एक अंतिम पॉइंट आप लिख दीजिए सिंपल सा कि व्यवसायिक नैतिकता का अगर पालन होगा तो क्या होगा, विश्वास का निर्माण होगा, विश्वास का निर्माण होगा तो उद्यम जो है वो आगे बढ़ेंगे, इससे जो राष्ट्र की अर्थव्यवस्था है, जो जीडीपी है, उसमें वृद्धि होगी। तो ये पूरा सामाजिक आर्थिक मुद्दे आपने सारे कंक्लूड कर दिए, ठीक है।
बिल्कुल।
इसके बाद अगर निष्कर्ष लिखेंगे ना तो निष्कर्ष में 2-3 पॉइंट ऐड करिए, कौन कौन से, तो महात्मा गांधी का जो न्यास का सिद्धांत है, ठीक है, ट्रस्टीशिप का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, एक वो आप ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा जो बिट्स एंड बफेट मॉडल है, ठीक है, वो ऐड कर सकते हैं, ठीक है। क्या प्लेज करके कोई मॉडल होता है इनका एक,
एक तो है वारन बफेट और बिल गेट्स मॉडल, ठीक है, ये मॉडल है, इनको बोलते हैं कि परोपकारिता का गेट्स और बफेट मॉडल।
हाँ
वो खुद में
एक दूसरा है नारायण सत्यमूर्ति का, जो कंपैशनेट कैपिटलिज्म का सिद्धांत है।
बिल्कुल,
वो बेसिकली जब आप वो बताएंगे तो एक ट्रायंगल बना देंगे, एक जगह लिख देंगे ट्रिपल पी, एक जगह लिख देंगे पीपल्स, एक जगह लिख देंगे प्लेनेट, एक जगह लिख देंगे प्रॉफिट, और बीच में देंगे कंपैशनेट कैपिटलिज्म। उससे क्या हो, बेसिकली वो ट्रिपल पी अपने आप में दिखा रहा है कि कॉर्पोरेट नैतिक शास्त्र कंप्लीट हो जा रहा है। ठीक है सर, अब आप कंक्लूजन कर दीजिए।
जैसे जो CSR की अवधारणा है वो भी इसी पे है,
वो भी इसी पे, बिल्कुल CSR पे बनी इसी।
बस बस इसी बात से आप कंक्लूड कर दीजिए आंसर, अपना आंसर कंक्लूड कैसे करिए, लिख दीजिए एक पॉइंट सिंपल सा कि कानून का पालन करके हम किसी उद्यम को सामाजिक कार्य के लिए नहीं कर सकते, लेकिन CSR जैसे अगर हम छोटे छोटे जो नैतिक कॉन्सेप्ट उनको अगर डेवलप करें सही से तो एक बहुत अच्छा सामाजिक आर्थिक में सुधार हम कर सकते हैं।
सामाजिक आर्थिक न्याय सुनिश्चित हो सकता है। अच्छा सर, जैसे मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि मान लीजिए इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आता है, कॉर्पोरेट नीति शास्त्र, पर्यावरणीय नीति शास्त्र, बहुत सारे अलग अलग तरीके के नीति शास्त्र पे क्वेश्चन आ जाते हैं। इंट्रोडक्शन आप सबका फिक्स करके पहले से बना के रखिए, हमेशा बस दिमाग में ऐसे रखिएगा।
डेफिनेशन
जैसे मान लीजिए बोले कि चिकित्सकीय नीति शास्त्र क्या होता है या पर्यावरणीय नीति शास्त्र क्या होता है और कौन कौन से मुद्दे हैं, तो जहां पे कॉर्पोरेट वर्ड सर ने यूज किया वहां पे पर्यावरण बोल दीजिए।
पर्यावरण वाले नीति शास्त्र, बिल्कुल। पर्यावरण
बोलिए वर्तमान में उपस्थित हो रहे जो भी पर्यावरणीय मुद्दे हैं उनमें जिन जिन नैतिक मूल्यों का या फिर मार्गदर्शन के लिए जिन जिन सिद्धांतों का यूज किया जा रहा है उसको हम पर्यावरणीय नीति शास्त्र बोल सकते हैं। तो आप एक फिक्स डिफिनेशन बनाइए, उसमें हर चीज फॉर्मेट में सेट कर दीजिए। रही बात कॉर्पोरेट नीति शास्त्र का कोई भी क्वेश्चन आए तो कॉर्पोरेट नीति शास्त्र के किसी भी क्वेश्चन में अगर हम लोग हितधारक याद कर लें, ये शायद, और आपने बेसिकली वही किया है, दिख भी रहा था आंसर से, इसीलिए मुझे हिंट भी मिल गया। अगर हमें हितधारक याद है कि हितधारक कॉर्पोरेट गवर्नेंस में कौन कौन से होते हैं, तो बेसिकली आप देखेंगे एक सप्लायर होता है, एक जो प्रोपराइटर होता है वो होता है, इसके अलावा आप देखेंगे जो छोटे शेयर होल्डर्स होते हैं, इसके अलावा आप देखेंगे जो आम जनता है, राज्य है, ठीक है, ये समाज जिससे कच्चे माल ले रहा है, बिल्कुल पर्यावरण है।
समाज, पर्यावरण,
तो 4-5 अगर आपको हितधारक याद है तो सबके सामाजिक आर्थिक न्याय से रिलेटेड जो प्रश्न में पूछा गया है सबके एक एक पॉइंट्स आप बता देंगे तो आपका आंसर अपने आप में कंप्लीट हो जाएगा, आपको रटने की जरूरत नहीं रहेगी, केवल समझिए।
दो तीन जो स्पेसिफिक वाइज जो सर ने बताया, जैसे कंपैशनेट फेडरलिज्म, इस कैपिटलिज्म, इसके अलावा जो गांधी जी का न्यासिता का सिद्धांत है, तो ये जब भी क्वेश्चन आए तो आप इसको अवश्य कोट करने का प्रयास जरूर कीजिए ताकि ये एथिक्स पे क्वेश्चन में आपको स्पेशल मार्क्स मिल सके।
मिल जाए बिल्कुल।
सर सेकंड क्वेश्चन अब आप डिस्कस कर दीजिए, या आप कुछ चाहते हैं बताना तो वो बता दीजिए।
नहीं नहीं बस, तो वही जो डे 2 में था ना ये प्रश्न, Day 2 का एक प्रश्न था कि भारत जैसे लोकतंत्र में सिविल सेवकों की भूमिका की व्याख्या कीजिए।
Day 2।
यह तर्क क्यों दिया गया जाता है कि वर्तमान वास्तविकताओं के साथ तालमेल बनाए रखने के लिए सिविल सेवाओं में सुधार की आवश्यकता है। यानी कि ये प्रश्न अगर मोटे तौर पे देखा जाए तो दो भागों में इसको बांटा जा सकता है। पहला ये कि भारत जैसे लोकतंत्र में सिविल सेवाओं की क्या भूमिका है, यानी या किसी भी लोकतंत्र में सिविल सेवाओं की क्या भूमिका है। फिर दूसरा है कि वर्तमान वास्तविकताओं के साथ तालमेल बनाए रखने में सिविल सेवाएं में कुछ कमी होंगी जिसमें सुधार की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
तो जो भी जिन बच्चों ने भी प्रश्न लिखा था उसमें सुधार जो कमियां थी उनको नहीं बताया था, डायरेक्ट बता दिया था कि ये सुधार करना है या ये करना है। तो कुछ गड़बड़ियां होंगी तभी सुधार है, तो उसको भी लिखना चाहिए था। और सबसे बड़ी बात, हाँ बिटवीन the, बिल्कुल प्रश्न का पार्ट है।
बिटवीन the line प्रश्न का part है बेसिकली।
और सबसे बड़ी बात क्या है कि इसका जो भूमिका कई लोगों ने लिखा था कि मतलब उटपटांग भूमिका लिखा था, न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, इसके संदर्भ में पूछा ही नहीं था। आप अपनी भूमिका में एकदम टू the point रहिए और बताइए कि भारतीय लोकतंत्र की ऋण के रूप में सिविल सेवक स्थायी कार्यपालिका के अंग होते हैं और मेरिट से चयनित होते हैं और राजनीतिक कार्यपालिका के कार्यों में सहायता करते हैं। ये छोटा सा आपका 20 शब्दों का डिफिनीशन हो जाएगा भूमिका के तौर पे। फिर भारत जैसे लोकतंत्र में सिविल सेवकों की भूमिका क्या है सिविल सेवाओं की, तो उसको आप बताइए कि संविधान में जो वर्णित सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक मूल्य है, न्याय है, डीपीएसपी की जो अवधारणा है उसको उसकी प्राप्ति करने में सहायक होते हैं। सरकारी नीतियों, कानूनों का कार्यान्वयन और सरकार के सलाहकार के रूप में जैसे सूचना प्रदाता, जमीनी जानकारियां देना, समस्याओं व उपायों का विश्लेषण, विषयों पर तकनीकी समझ, क्योंकि जो मंत्री होता है, जो अस्थायी कार्यपालिका होती है, वही चूंकि कार्य करती है और उनकी तकनीकी समझ उस स्तर की नहीं होती है, तो ये उनको तकनीकी सहायता भी देते हैं। इसी प्रकार विधि के शासन और प्राधिकार को बनाए रखना, जवाबदेही और उत्तरदायी को संस्थानों में जवाबदेही व उत्तरदायिता को बनाए रखना, शासन में नैतिकता व पारदर्शिता को लाना, सामाजिक आर्थिक विकास और सुशासन की निरंतरता बनाए रखना। क्योंकि जब आप देखेंगे कि जब भी सरकार चेंज होती है तो एक गैप आता है, और जो स्थायी कार्यपालिका होता है इसलिए इनको स्थायी भी बोला जाता है, क्योंकि ये नीतियों कार्यवाहियों में भी स्थायित्व रखते हैं।
बिल्कुल
कभी भी कोई सरकार आती है तो नीतियों में या कार्यवाहियों में एक आप देखेंगे एकाएक कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं आता है, ठीक है। फिर एक समान प्रशासन और उनके मानकों को बनाना, और सबसे बड़ी बात कि आपदा की स्थिति में संकट प्रबंधनकर्ता के रूप में इनकी भूमिका आप हाँ भारतीय लोकतंत्र में आप देख सकते हैं, ठीक है।
बिल्कुल, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, छोड़ना नहीं है।
अब ये आपने जब बता दिया तो फिर आपको बताना चाहिए कि निम्नलिखित वास्तविकताएं या कौन सी ऐसी वास्तविकताएं हैं जो सिविल सेवा में अभी हैं, यानी वास्तविकताएं मतलब अभी हैं जो एक समस्या के तौर पर उभर रही हैं और उनका सुधार की आवश्यकता है। तो फिर आप बताइए कि जैसे जो अभी ट्रेंड बदल रहा है उसमें विनियामक वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है, अब मैनेजर की भूमिका या समन्वय की भूमिका, हाँ सुविधा प्रदाता की भूमिका सिविल सेवाओं को की होनी चाहिए।
सुविधा प्रदाता की भूमिका,
इसी प्रकार आप देखिएगा कि जो उनका पद है, जैसे किसी को डायरेक्टर बना दिया गया स्वास्थ्य विभाग में और उनको चाहिए MBBS की डिग्री, तो जो पद है और जो अर्जित कौशल है उसके मध्य में कमी, विशेषज्ञता की कमी, ठीक है, मांग अनुसार विशेषज्ञता व प्रशिक्षण की कमी, तो ये वाली एक समस्या है।
विशेषज्ञता की कमी,
फिर इसी प्रकार जो सिविल सेवक होते हैं प्राय होते हैं राज्य में कार्य करते हैं, लेकिन केंद्र ही अनुच्छेद 311 वाला जो कॉन्सेप्ट है उसमें केंद्र सरकार बहुत ज्यादा उसमें इंटरफेयर कर सकती है। आप अभी देखेंगे बंगाल में भी तबादला वगैरह वाला मुद्दा चर्चा में रहा है। इसी प्रकार कैडर नीति, जो कैडर की जो कठोर नीति है कि एक कैडर में आप चले गए एक बार तो जिंदगी भर आपको उसी कैडर में रहना है, तो ये क्या करता है कि सिविल सेवकों के मन में लाता है यार अब हमको झेलना है, मतलब झेलने वाला भाव ले देता है कि अब हम यूपी कैडर में तो यूपी कैडर को ही झेलेंगे। तो थोड़ी सी कैडर नीति लचर मतलब थोड़ा सा उसमें लचीलापन होना चाहिए बिल्कुल, ताकि वो जो भी नवाचार करें वो अन्य जगहों पर भी जाके कर पाए, ठीक है।
लचीलापन,
ईमानदारी प्रोत्साहन हेतु किए गए जो संवैधानिक उपबंध है, जैसे अनुच्छेद 311 का ही मैंने वर्णन किया था, ये जो है भ्रष्टाचारी जो सिविल सेवकों के लिए हथियार मतलब उनको उनके विरुद्ध हो जा रहे हैं, ईमानदार के विरुद्ध हो जा रहे हैं। राजनीतिक हस्तक्षेप, मनमाना ट्रांसफर, ठीक है, ये प्रशासन को पंगु बना देते हैं। फिर स्टाफ की कमी, अभी आप देखिए एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया गया था कि लगभग 1600 IAS के पद खाली हैं भारत में, 1600 IAS के पद खाली हैं, IPS के लगभग 800 1000 के लगभग पद खाली हैं।
रिसेंट रिपोर्ट आई है।
हाँ, रिसेंट रिपोर्ट आई है। तो स्टाफ की कमी और भर्ती प्रक्रिया में आप देखेंगे कि इस बार भी यूपीएससी ने भी 700 822 पद ले लिए, 712 पद ले आए हैं।
सीट घटाते जा रहे। 712,
फिर इसी ईमानदारी, तटस्थता आदि मूल्यों में कमी के कारण जो भाई भतीजावाद और भ्रष्टाचार की जो समस्या उत्पन्न हो रही है।
712 जीत गए।
फिर उभरती प्रौद्योगिकी, बढ़ती जागरूकता, ज्ञान आधारित जो डिजिटल समाज है, इसके कारण जो सिविल सेवकों की जो भूमिका में परिवर्तन आया है, उसमें अब सिविल सेवकों को आगे बढ़ करके कार्य करने की जरूरत है। तो आप ये सब कमियां बताएंगे, फिर उसके बाद थोड़ा सा जो कंक्लूजन लेंगे, क्योंकि शब्द की सीमा है तो कंक्लूजन में ही आप सुधारात्मक उपाय बताएंगे। अच्छा, इसमें जैसे सिविल सेवकों के सुधार के लिए सरकार ने जैसे गोरे वाला समिति, एप्पल लेवी समिति बनाई थी, हाँ एप्पल बाई समिति बनाई थी।
एप्पल बाई
फिर इसके बाद आपका ARC, first ARC आ जाता है, हाँ सेकंड ARC आ जाता है, फिर होता समिति आ जाता है, इनको भी आप कोट कर सकते हैं कि इनने कुछ कुछ सुझाव दिए थे, उनको पालन करना है।
सेकेंड ARC,
भले वो सुझाव आपके हों, लेकिन अगर आप बोल देंगे कि वो समिति के सुझाव हैं तो वो चेक करने वाला चेक करने नहीं जा रहा और आपके उत्तर को प्रामाणिकता मिल जाती है। तो ये थोड़ा सा आप लोग गेम, हाँ
और जनरली सुझाव दिए ही होते हैं, आप जो पढ़े हैं, जो हम लोग कंटेंट पढ़े हैं, उनके सुझावों से ही बन,
बिल्कुल, आप अपने शब्दों में कह रहे हैं तो हाँ, आप अपने शब्दों में कह रहे हैं तो वो एक बार प्रामाणिकता मिल जाएगी तो आपको नंबर थोड़ा सा अच्छे मिलेंगे।
घबराने की जरूरत नहीं,
तो फिर आप बता सकते हैं कि जो भी समितियां हैं उनके द्वारा दिए गए सुधार, जो समय समय सुधार है उनको लागू किए जाएं।
बिल्कुल
हाल ही में जैसे लेटरल एंट्री का जो आया था, मिशन कर्मयोगी जो चल रहा था, हाँ इसको कंक्लूड में डाल सकते हैं।
उसको कंक्लूड करें। बिल्कुल
मिशन कर्मयोगी को जो अभी भ्रष्टाचारी या अक्षम सिविल सेवकों को हटाने का जो प्रावधान था सातवें वित्त आयोग वेतन आयोग द्वारा, सातवें वेतन आयोग ने इसका जो मार्ग प्रशस्त किया, इसके ये सब आप डाल सकते हैं। फिर बता सकते हैं कि जो कम उम्र में चयन है, जैसे एक होता समिति आई थी, बोली थी कि 12th में ही चयन हो जाए और हम उनको 4 साल का प्रशिक्षण दें और फिर उनको IAS अधिकारी बनाएं।
सेकंड ARC ने भी कहा था ये बात।
हाँ, तो कम उम्र में चयन, जो मध्य करियर प्रशिक्षण है उसकी फ्रिक्वेंट, उसकी जो बारंबारता उसमें वृद्धि हो, प्रौद्योगिकी के प्रयोग के लिए उनको यूज टू बनाया जाए। जैसे अभी जो पुराने सिविल सेवक हैं वो यूज नहीं करना चाहते हैं। जैसे अभी एक यूपी गवर्नमेंट की रिपोर्ट थी, यूपी गवर्नमेंट ने जो अपना इस बार का बजट जो है वो भी केंद्र सरकार के तर्ज पे इस बार डिजिटाइज किया है। तो कई जैसे लोग उसमें 55% जो अधिकारी हैं जो 50 वर्ष से ऊपर है उनको दिक्कत आई थी प्रौद्योगिकी समझने में, अधिकारियों के स्तर पे ये सब दिक्कतें थी। तो ये आप देख सकते हैं। फिर आप उनको बताएंगे कि क्या ये कुछ कुछ सुधार किए जाए, इससे ये सही हो जाएगा, तो आपका उत्तर कंक्लूड भी हो जाएगा।
बिल्कुल।
जो मूल्यांकन के समय मुझे पता चला कि कुछ लोगों ने जो सुधार के जो कमियां थी उनको नहीं बताया था, तो उनको आपको लिखना चाहिए था क्योंकि बिटवीन the line प्रश्न की मांग थी। तो गौरव सर अगला प्रश्न आप।
बस इसमें एक दो चीजें जो आप ऐड कर सकते हैं, वही जो अभी हमने ट्रायंगल वाला कॉन्सेप्ट बताया था कि नारायण सत्यमूर्ति का, तो यहाँ पे देखिए पहली बार जो सिविल सेवाओं की भूमिका जब है, ये डायरेक्ट सिलेबस का पार्ट है, सिलेबस में सीधे सीधे सेकंड पेपर में सीधे बोला गया लोकतंत्र में सिविल सेवाओं की भूमिका, वहीं से क्वेश्चन बनाया भी गया है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल भूमिका
दूसरा जो अभी बताया कि 3P किनारे किनारे लिखना है, तो यहाँ पर आप क्या करिए, बीच में बना दीजिए सिविल सेवक, एक साइड बना दीजिए गवर्नमेंट, एक साइड बना दीजिए सिटीजन और एक साइड बना दीजिए बिजनेस।
नागरिक
और सिविल सेवक क्या करता है, तीनों के मध्य सूचना और ब्रिज का काम करता है।
बीच में बिल्कुल।
तो ये आप डायग्राम से रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा। और चाहे तो आप अगर कोई बढ़िया यहाँ पर एक छोटी सी केस स्टडी भी दे सकते हैं किसी सिविल सेवक की, जैसे कई लोग पूछ रहे थे सर केस स्टडी कहाँ यूज करना है, किसी का भी, जो बिल्कुल OP Chaudhary है, उनका आप दे सकते हैं जो छत्तीसगढ़ में पोस्टेड थे।
हाँ, OP Sharma, OP Chaudhary, sorry OP Chhattisgarh.
इसके अलावा जो मणिपुर की शशांक कला है, कान सिकुल कान हिमियान परियोजना थी, वो आप दे सकते हैं।
हाँ
एक छोटी सी परियोजना बता के आप बता सकते हैं कि सिविल सेवकों की ये सामाजिक आर्थिक न्याय में भूमिका है। तो दो इनरिचमेंट आप कर देंगे तो एक नंबर आपके एक्स्ट्रा मिलेंगे। और यही चीज हम लोग अपने आंसर राइटिंग जो प्रोग्राम है वहां पे ये सिखाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है।
सेकंड क्वेश्चन मैं डिस्कस कर देता हूं। जो प्रश्न है ये भी डायरेक्ट सिलेबस है, बिल्कुल सिलेबस उठा के प्रश्न ये भी पूछा गया है।
हाँ, स्वयं सहायता समूह
बिल्कुल उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए कि स्वयं सहायता समूह भारत में महिलाओं के सशक्तिकरण में किस प्रकार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहे हैं। ध्यान दीजिए, किस प्रकार निभाते रहे हैं प्रश्न की मांग है, न कि निभा रहे हैं। ठीक है, तो निभाते मतलब न कि निभाएंगे या फिर निभा सकते हैं, ये नहीं पूछा है। किस मतलब आपको एग्जाम्पल्स देके बताना है कि किस प्रकार ये महिला का सशक्तिकरण कर रहे हैं। साथ ही SHGs को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा आरंभ किए गए पहलों का भी उल्लेख कीजिए। तो आपको उसके बाद कुछ पहले भी बतानी है। अब देखिए इस प्रश्न की अगर बात करें तो आपको इंट्रोडक्शन आपका फिक्स करिए ऐसे प्रश्न में सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप की डिफिनीशन।
डेफिनेशन डालिए, बिल्कुल।
तो शॉर्ट में डिफिनीशन डालिए। यहाँ पर सर ने लिखा भी है कि स्वयं सहायता समूह समान आर्थिक सामाजिक पृष्ठभूमि वाले पुरुषों या महिलाओं के 15-20 ऐसे लिख सकते हैं आप, एक स्वैच्छिक व अनौपचारिक समूह है। ठीक है, ये आप सीधे सीधे बता सकते हैं कि स्वयं सहायता समूह क्या है, इंट्रोडक्शन यहाँ पर दे सकते हैं। अब बता सकते हैं भारत में महिलाओं की सशक्तिकरण में एक हेडिंग डाल दीजिए, किस तरह से भूमिका निभा रहा है, प्रॉपर हेडिंग डालिए। और देखिए ये बात जो होती है, हम लोग बार बार इस बात के लिए फोकस भी कर रहे हैं, जो प्रश्न में पूछा गया है उसको आप नीचे आंसर में हेडिंग के तौर पे यूज करिए ही करिए।
हाँ, बताइए कि हम इतना पार्ट लिखे हैं।
बिल्कुल सामने वाले जो एग्जामिनर कॉपी चेक करा उसको लगे अच्छा ये वाला पार्ट आ गया, मेरे सामने ये चीज दिख गई, तो उसको आप हेडिंग डालिए। तो मैं अगली हेडिंग डालूंगा भारत में महिलाओं के सशक्तिकरण में मतलब ये जो SHGs है इनकी भूमिका।
भूमिका
यहां पर अब मैं क्या करूंगा, सशक्तिकरण किस प्रकार का हो सकता है, आर्थिक सशक्तिकरण हो सकता है, सामाजिक सशक्तिकरण हो सकता है, राजनीतिक सशक्तिकरण हो सकता है। तो मैं ये चीजें क्या करूंगा, एक एक करके एग्जांपल से कोट करूंगा। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे आपको एग्जांपल्स याद करने पड़ेंगे ताकि आपका आंसर अच्छा हो जाए। ठीक है, तो आप चाहें तो कुटुंबश्री, सेवा, इसके अलावा जो बिहार का जीविका कार्यक्रम है, लिज्जत पापड़ है, इसके अलावा आप जो है एक वो है आपन समाचार जो रेडियो है, सखी मंडल, इन एग्जाम्पल्स के सहायता से इन बातों को बताइए।
लिज्जत पापड़, हाँ, सखी मंडल, हाँ,
तो आप क्या करेंगे बेसिकली, देखिए आर्थिक सशक्तिकरण एक हेडिंग डालेंगे, आर्थिक सशक्तिकरण बताएंगे कि SHGs क्या करती हैं, बचत, लघु बचत, निवेश, है ना, सूक्ष्म ऋण आदि उपलब्ध करा के वित्तीय आप कह सकते हैं समावेशन सुनिश्चित करती हैं।
बिल्कुल,
एग्जाम्पल के तौर पे आप बता देंगे, जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पे एक शॉर्ट एग्जाम्पल दे देंगे, तो कुटुंबश्री अपने सदस्यों का क्या कहते हैं वित्तीय मतलब जो बैंकिंग खाता है वो खोलने के लिए विख्यात है।
हाँ, सबसे बड़ा शायद है ना वो,
इस तरीके से आप हाँ भी मतलब सबसे बड़ा SHGs group माना जाता है उसको।
हाँ माना जाता है
तो आप क्या करेंगे, देखिए आपने एक पॉइंट लिखा, एग्जाम्पल से अपने तर्क को पुष्ट किया। अगला आप लिखेंगे कि सामाजिक सशक्तिकरण, तो आप बताएंगे इन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में खासतौर पर महिलाओं द्वारा नशा मुक्ति आंदोलन, बिल्कुल नशा मुक्ति का विरोध, बिल्कुल सही, नशा मुक्ति का विरोध, क्या बोलते हैं जो ये है आपका, उसको बोला जाता है सोशल ऑडिटिंग, इत्यादि के माध्यम से क्या किया, स्वास्थ्य शिक्षा पर निवेश, है ना, आदि के माध्यम से क्या किया, महिलाओं का सशक्तिकरण, सामाजिक सशक्तिकरण किया है।
गुलाबी गैंग,
एग्जाम्पल के तौर पे आप कुछ एग्जाम्पल डाल देंगे। जैसे मैं बताऊं, कुशीनगर में एक है महिला पुलिस मित्र का कॉन्सेप्ट है, हालांकि वो SHGs नहीं है लेकिन आप उसको भी SHGs में काउंट कर सकते हैं, है ना।
काउंट कर सकते हैं।
वो बेसिकली क्या है, कुशीनगर में महिला पुलिस मित्र ये है, वो बेसिकली गांव की जो कुशीनगर है वहां पे महिलाओं के समूहों का एक, मतलब महिलाओं का समूह है। वो करते क्या है, वो जो पुलिस है कम्युनिटी पुलिसिंग का काम करते हैं, मतलब किसी महिला के साथ अगर घरेलू हिंसा हुई तो रिपोर्ट कराते हैं, उसको मदद करते हैं। तो आप यहां पर सामाजिक सशक्तिकरण में ये एग्जाम्पल दे सकते हैं।
गुलाबी गैंग को भी डाल सकते हैं।
बिल्कुल,
गुजरात का सोरठा महिला संघ है, वो भी यही काम करते हैं।
हाँ, बेसिकली इस प्रश्न में आपको एग्जाम्पल्स के माध्यम से अपने कथन की पुष्टि करनी पड़ेगी, क्योंकि प्रश्न की डिमांड एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहे हैं, ठीक है।
बस तभी आप उदाहरण सहित।
अच्छा, इसके बाद आप क्या करिए, जैसे ऐसे ऐसे एग्जाम्पल्स बता के आप क्या करिए, एक केस स्टडी बना दीजिए और केस स्टडी में जो कोरोना काल में किस तरह से SHGs ने सशक्तिकरण किया था उसको बता दीजिए। तो यहां पर बेस्ट केस स्टडी है जो कि मैंने पहले दिन ही जो भी हमारे srijan batch के कार्यक्रम में मैंने क्या किया था, एक एग्जाम्पल की पूरी सीट अपने चैनल पे अपलोड कर दी थी, जो पेड ग्रुप है सृजन का। तो वहां पर देखिए जितने हम लोग एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे हैं वहां पे हम लोग ने इसको ऑलरेडी पोस्ट किया है। तो वहां पे डिस्कस किया था कि जीविका कार्यक्रम बिहार का है, कोरोना काल में 10 लाख से अधिक SHGs को इन्होंने कंप्लीट किया, 3 करोड़ के करीब इन्होंने मास प्रोडक्शन किए, दीदी इन रसोई के माध्यम से जैसे खाना उपलब्ध कराया और जो क्वारंटाइन व्यवस्था थी उसको आसान बनाया। तो आप देख सकते हैं महिलाओं का सशक्तिकरण इस प्रकार से हुआ। इसके अलावा आप चाहें तो गुजरात के अकोदरा गांव, अकोदरा जो विलेज है वो कंप्लीटली ई विलेज है भारत का, उसका भी एक एग्जाम्पल ला सकते हैं किस तरह SHGs वहां पे भूमिका निभा रही है। तो पहला पार्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा पार्ट होगा SHGs को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा आरंभ की गई पहलें। तो सरकार कौन कौन सी पहले कर रही है, जैसे नाबार्ड का है SHGs bank link programme, ठीक है, प्रधानमंत्री जो वो कौन सा है स्व रोजगार योजना है,
प्रधानमंत्री रोजगार योजना है,
NRLM है, सबसे बड़ी बात NRLM अंत्योदय दीप, हाँ।
हाँ, Deendayal Upadhyay वाला है, अंत्योदय योजना, ठीक है।
तो ये सारी योजनाएं मैं कुछ योजनाएं देख के यहां पर बता देता हूं।
फिर सरस ब्रांडिंग है, ई शक्ति है नाबार्ड का, ई शक्ति है, नारी तू नारायणी करके एक बजट में प्रोजेक्ट घोषित किया गया था, जिसमें 5000 रुपये ओडी थी ये।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नारी तो नारायणी घोषणा, महिला सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप सदस्य को 5000 रुपए का ओवरड्राफ्ट मिलेगा। Startup India, stand up India, Mudra Yojana, ये भी SHGs बढ़ा सकता है।
हाँ, इसमें महिलाओं को विशेष विशेष रूप से महिला उसको दिया गया था,
दीनदयाल अंत्योदय योजना NRLM, ये बात हो गई थी। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा सरस ब्रांडिंग की जा रही है, ठीक है, ये बात हो गई थी बिल्कुल।
सारे SHG को एक प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए।
और मिशन ई शक्ति है
मिशन ई शक्ति है उसका, ई शक्ति, ई शक्ति और LWE पहल नाबार्ड की पहल है, जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म वाले जो एरियाज हैं उनमें 150 जिलों में विशेष रूप से SHG के लिए LWE पहल, और ई शक्ति है उसका ऑनलाइन एक जगह जुटाने के लिए।
SHGs के लिए, बिल्कुल। तो ये बताइए, और SHGs को जो ऋण दिया जाता है वो प्राथमिकता क्षेत्र के अंतर्गत दिया जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये बताइए, इसके अलावा अगर आपके पास जगह है, स्पेस है, तो आप कुछ शॉर्ट में SHGs की चुनौतियां बता सकते हैं, जैसे कि कनेक्टिविटी नहीं है, इनकी ब्रांडिंग नहीं हो पाई है, जो जो गवर्नमेंट जैसे।
पूर्व में ही बता के तब उपाय बता दें तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
हाँ ये भी सही है, पूर्व में चुनौतियां बताइए, फिर सरकारी प्रयास बता दीजिए।
और जब भी चुनौतियां बता, जब भी प्रयास बताना हो तो कोशिश करें अगर जगह हो तो चुनौतियां बता दें शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में, फ्लो डायग्राम में, ताकि परीक्षा को लगे कि, और उससे आपको फायदा ये होगा कि आप उसी के आधार पे उपाय भी सरकार के बना देंगे।
शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में फ्लो डायग्राम से बना दीजिए। बिल्कुल।
हाँ।
अब इसके बाद आप कंक्लूजन में, जब ऐसे महिलाओं पर क्वेश्चन आता है कंक्लूजन में, तो आपको दो चीज याद रखनी है। एक नीति आयोग का स्टेटमेंट है महिलाओं के लिए, और ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था, इच्छा शक्ति, कर्म शक्ति, ज्ञान शक्ति। तो आप लिखिए कि SHGs Bharat में एक क्रांतिकारी आंदोलन की तरह से है। सीधे ऐसे वर्ड्स यूज करेंगे तो एग्जामिनर को पढ़ के थोड़ा सा मतलब खुशी हो जाएगी कि SHGs Bharat में एक क्रांतिकारी आंदोलन की तरह है, और ये नीति आयोग के शब्दों में कहें तो यह महिलाओं में इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति और कर्म शक्ति बढ़ाने के माध्यम से सशक्तिकरण करता है।
कर रहा है।
तो इस प्रकार आप इस आंसर को बहुत अच्छे से कंक्लूड कर पाएंगे, बहुत अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है, सर आप लोगों को कुछ सजेशन देना है, तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा।
नहीं।
कृपया से लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अभी भी जो मार्च का कार्यक्रम है केवल 5 दिन हुए हैं, तो अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और आपको उसके लिए टाइम प्रॉपर दिया जाएगा। आप एक लिमिट आपको एक्स्ट्रा दी जाएगी कि आप उसको आंसर राइटिंग को अपने सबमिट कर सकते हैं। तो इसी साथ जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।